नमस्कार, quick India चैनल में आपका स्वागत है। Aaj ke is video me ham aapko batane wale hain ki Google Photo पर फोटोज को कैसे एल्बम में ऐड करते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Google Photo पर किसी भी फ़ोटो को एल्बम में ऐड करने के लिए यानी कि डालने के लिए, किसी भी फोल्डर में उसको रखने के लिए आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में गूगल फ़ोटोज़ को ओपन करना है। तो चलिए गूगल फ़ोटोज़ को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा बहुत सारा गूगल फ़ोटो पर फ़ोटो अपलोड किया हुआ है, तो दिख रहा है। अब यहाँ पर आपको जिस भी फ़ोटो को एल्बम में ऐड करना है, सेट करना है, किसी भी फोल्डर में रखना है, तो सिंपल आपको क्या करना है कि उस फोटो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको ऊपर में एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको एक Add to album का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक न्यू एल्बम का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप कोई भी गूगल फ़ोटो पर पहले से एल्बम बनाए हुए तो यहाँ पर और भी एल्बम दिखेगा। तो चलिए यहाँ पर हम न्यू एल्बम पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी एल्बम का टाइटल देना है वो आपको डाल देना है। तो चलिए यहाँ पर हम टाइटल लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर न्यू फोटो के नाम से यहाँ पर हम एल्बम बना लिए, फोल्डर बना लिए हैं। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऐड फोटो का ऑप्शन दिख रहा है। इसमें इस फोल्डर में और भी फोटो को ऐड करना चाहते हैं तो ऐड फोटो पे क्लिक करके यहाँ से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सेम बात यहीं पर भी आपको मिलता है, यहाँ पर गैलरी का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आप जो भी फोटो का टाइटल देना चाहते हैं यहाँ से आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको लोकेशन का ऑप्शन मिलता है। आप जो भी इसमें फ़ोटो में किसी जगह का लोकेशन देना चाहते हैं इस फोटो का लोकेशन डाल सकते हैं। उसके बाद अब आपको इतना करने के बाद ऊपर में आपको एक टिक का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से वो जो फोटो है वो एल्बम में ऐड हो जाएगा, सेट हो जाएगा, तो आपको बैक करना है। बैक करने के बाद अब आपको यहाँ पे लाइब्रेरी पे जाना है। लाइब्रेरी पे जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम जिस नाम से यहाँ पर हम एल्बम बनाए थे, फोल्डर बनाए थे, यहाँ पर बन गया है और उस फोल्डर में मेरा यहाँ पे फ़ोटो ऐड हो गया है। तो इस तरह से आप किसी भी फ़ोटो को गूगल फ़ोटो में फोल्डर में ऐड कर सकते हैं, एल्बम में डाल सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।